नमस्कार, जय हिंद साथियों, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। आज हम आप लोगों को बताएंगे कि कैसे एक व्यक्ति 50, 30 और 20 के फार्मूले से अमीर बन सकता है, कैसे वो अच्छी बचत कर सकता है। कभी-कभी होता ये है कि लोग पैसा बहुत कमाते हैं लेकिन उसको किस तरह से इस्तेमाल किया जाए वो नहीं जानते। अगर ये फार्मूला उनको समझ में आ गया तो उनकी ज़िंदगी बहुत ही बेहतर हो जाएगी। क्योंकि आप लोग प्रायः देखते होंगे अपने आसपास कि कुछ लोग बहुत पैसा कमा करके भी बहुत कुछ नहीं कर पाते, लेकिन कुछ लोग कम पैसे में ही अच्छी व्यवस्था कर लेते हैं, अच्छा मैनेज कर लेते हैं और धीरे-धीरे एक समय के बाद जो आज कम कमा रहे हैं वो बहुत ज़्यादा कमाने लगते हैं। तो इसका क्या संबंध है इस रेशियो से, 50 30 20 के रेशियो से, इसको आज हम आपको बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। देखिए, तो मैं ये आपको नहीं बताऊंगा कि कितना अधिक पैसा कमा करके आप सफल हो सकते हैं, लेकिन आज मैं उस पैसे का इस्तेमाल कैसे करना चाहिए वो मैं बताऊंगा। तो इसको दरअसल मैं नहीं बताऊंगा, बल्कि अमेरिकी सीनेट, सीनेट के सदस्य थे वो, और इसके साथ-साथ जो 100 लोगों की प्रभावशाली, मतलब पूरे वर्ल्ड में 100 प्रभावशाली लोगों की हर साल एक लिस्ट बनाई जाती है, तो उस लिस्ट में भी वो शामिल थे। उन्होंने एक किताब लिखी, उनका नाम क्या था? उनका नाम था Elizabeth, Elizabeth Warren, Elizabeth Warren, अर्थशास्त्री, सीनेट के भी सदस्य और 100 प्रभावशाली लोगों में उनका नाम था, शुमार था। इन्होंने एक किताब लिखी थी और उस किताब में उन्होंने बहुत बढ़िया से विस्तार से उसका जिक्र किया था, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो वो किताब का नाम क्या था? उस किताब का नाम था all your worth the ultimate lifetime money plan, money plan, ये किताब का नाम था। तो व्यक्ति थे Elizabeth Warren, all your worth the ultimate lifetime money plan. इस किताब में इन्होंने 50, 30 और 20 का एक फार्मूला दिया, वो मैं आपको अब बताने जा रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा। 50, 30, 20 का फार्मूला क्या है? दरअसल इन्होंने ये बताया, जैसे किसी व्यक्ति की सैलरी यानी कि वेतन, किसी व्यक्ति का वेतन, चाहे वो सरकारी नौकर हो या प्राइवेट हो या कहीं बिजनेस कर रहा है, लेकिन उसकी एक सैलरी फिक्स है मान लीजिए। हालांकि बिजनेसमैन की तो फिक्स नहीं होती है, लेकिन जो सैलरी पर्सन है, कहीं काम करते हैं, उनकी सैलरी फिक्स होती है। तो मान लीजिए कि उनकी सैलरी अगर 100 रुपये है, सौ रुपये, सौ रुपये का मतलब 100%, यानी आप इसको 1 लाख भी कर सकते हैं, 1 करोड़ भी कर सकते हैं, 10,000 भी कर सकते हैं, 50,000। मैं एग्जाम्पल के लिए जो उन्होंने बात बताई वो रख रहा हूँ कि मान लीजिए किसी व्यक्ति की जो सैलरी है वो 100 रुपये मंथली है, ठीक। अब 100 इसलिए रख रहा हूँ ताकि ये जो आंकड़ा लिखा है इसको आप अच्छे से समझ पाएँ।
अगर एक व्यक्ति सौ रुपये प्रति महीने कमाता है तो होता क्या है, अगर उसका मैनेजमेंट ठीक नहीं है तो महीने के आखिर तक में वो एकदम वो कंगाल हो जाता है। उसको लगता है कि मेरे पास कुछ है ही नहीं। वेतन पूर्णमासी का चांद होता है जो महीने में एक ही बार दिखाई देता है, ऐसा माना जाता है। तो 50 30 20 के फार्मूले के हिसाब से इन्होंने ये बताया कि जो घर का खर्च है, घर का खर्च यानी जो ज़रूरी है, जिसके बिना हम नहीं रह पाएंगे। जैसे हमें खाना खाने के लिए सब्जी चाहिए, दाल चाहिए, रोटी चाहिए, बिजली का बिल भरना है, बच्चे की फीस जमा करनी है, पानी का बिल जमा करना है, किराया देना है, भाड़ा देना है, कपड़ा पहनना है, यानी ऐसी चीज़ जिसके बिना हमारा जीवन नहीं संभव होगा, जो हमारी दैनिक चीज़ें हैं, उस पर 50% खर्च करना चाहिए, यानी कि घर का खर्च। कोई व्यक्ति सौ रुपये कमा रहा है तो वो उसका आधा यानी कि पचास रुपये, एक लाख कमा रहा है तो पचास हज़ार रुपये उसके अपने घर के खर्च के लिए निकालना चाहिए। घर का खर्च का मतलब ज़रूरी चीज़ें जो बहुत ही ज़रूरी हैं। अब किसी व्यक्ति की सैलरी एक लाख है तो इसका मतलब उसे पचास हज़ार खर्च करना चाहिए अपने घर के लिए। जो पचास हज़ार ही कमा रहा है वो पच्चीस हज़ार ही है ना। कहते हैं ना कि जितना जो कमाता है उसके हिसाब से उसका खर्च भी होता है, वो सही बात है। तो इसमें कम कटौती ना करें, यानी घर का खर्च पचास रुपये यानी कि पचास परसेंट। इसके बाद आता है तीस। तीस का मतलब होता है शौक। यहाँ इन्होंने कहा शौक, तीस परसेंट में शौक पूरी करो, यानी कि सौ रुपये में तीस रुपये अपनी शौक पर खर्च करो, क्योंकि शौक ज़िंदगी में ज़रूरी होती है और जिसको जिस चीज़ का शौक होता है वो उसको आनंद देता है, उसकी ज़िंदगी वो आसान कर देता है। जैसे हमारा शौक है घूमना तो हमें घूमना चाहिए, हमारा शौक है डाइविंग करना तो डाइविंग करना चाहिए, है ना। अब इसी शौक में घूमना, कहीं जाना, फिल्म देखने जाना, बिना आवश्यकता के कार खरीद लेना, बिना आवश्यकता के अपनी शौक की बाइक खरीद लेना, बिना आवश्यकता के कोई अच्छा कपड़ा पसंद है वो खरीद लेना, यानी कि उसके बिना भी हमारा गुजारा हो जाता, कोई भी प्रभाव ना पड़ता हमारे बिजनेस पर, फिर भी हम कुछ ऐसी चीज़ खरीद रहे हैं, वो हमारी शौक मानी जाती है, तो उस पर खर्च करना चाहिए। कितना? तीस परसेंट, इन्होंने ये बताया। तो यहाँ पे कार खरीदना शौक हो सकती है किसी की, लेकिन किसी की ज़रूरत है। अगर आपका धंधा उस कार के बिना नहीं चल सकता तब तो वो शौक नहीं है, तब तो वो घर के खर्च में ही जोड़ लीजिए क्योंकि वो ज़रूरी है। लेकिन अगर कार के बिना हमारा घर का खर्च चल रहा है, बढ़िया हमारा धंधा भी चल रहा है, जहाँ हम नौकरी करते हैं वहाँ भी बाइक से आराम से जा पा रहे हैं, या पास में ही ऑफिस है तो पैदल ही जा पा रहे हैं, कार खरीद लेंगे तो उस पर कोई बढ़ोतरी नहीं होगी मेरी आय में, फिर भी हम खरीद लेंगे तो वो शौक मानी जाएगी। लेकिन अगर हमें अच्छा है, चढ़ना पसंद है, तो हम इस पैसे में, यानी कि ये जो तीस रुपये है, इसमें बचा करके हम उस शौक को पूरा करें। बीस परसेंट में आती है बचत। अब बचत का एक अगला स्टेप होता है निवेश।
यानी अगर कोई व्यक्ति सौ रुपये कमा रहा है तो वह कम से कम बीस रुपये ज़रूर बचत करे। बचत का मतलब बैंक में जमा करे या म्यूचुअल फंड में जमा करे या मतलब कहीं ऐसी जगह लगा दे जहाँ से उसको पैसा मिलता रहे, यानी वो पैसा नष्ट ना हो बल्कि वो पैसा बना रहे प्लस कुछ और देता रहे। वो होती है बचत और निवेश। जैसे हम मान लीजिए बैंक में भी रख देते हैं तो बैंक में भी वो पैसा हमारा कुछ बढ़ रहा है ना, कुछ बढ़ रहा है, इसलिए बचत भी है और वो निवेश भी है। लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा हो गया तो हम कहीं ऐसे जगह लगा दें जहाँ से कुछ अतिरिक्त आय होने लगे। तो बचत का अगला स्टेप क्या होता है? निवेश, यानी बचत का पैसा हमें निवेश ही करना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे कहते हैं कि हम अगर एल आई सी में जमा कर रहे हैं पैसा, मतलब कोई इंश्योरेंस है, तो वो क्या बचत है हमारी या शौक़ है या घर का खर्च है? देखिए अगर हम एल आई सी में जमा कर रहे हैं तो यह ये हमारी बचत निवेश है, क्योंकि वो पैसा ही रखा हुआ है प्लस साथ में हमको और एक्स्ट्रा मिल भी रहा है। लेकिन अगर हम बच्चों की फ़ीस जमा कर रहे हैं, इंश्योरेंस का जमा कर रहे हैं, जैसे हम एक्सीडेंट हमारा हो जाएगा तो हमको मिलेगा कुछ, तो वो ज़रूरी है। बाइक का इंश्योरेंस करवा रहे हैं, ज़रूरी है। जो ज़रूरी है वो बचत नहीं है, वो शौक़ भी नहीं है, वो तो करना ही करना है। अगर हमारा बच्चा बीमार हो गया तो हम उसको दवा करवाएंगे, तो ये ज़रूरी है, ये तो सब उसमें आ ही जाएगा। तो ये पचास, तीस और बीस का फार्मूला इन्होंने सुझाया और कहा कि इस फार्मूले का पालन अगर इंसान करे तो उसके जीवन में बहुत ही बेहतर काम हो सकते हैं। अब इसमें कुछ लोग कहेंगे कि पचास परसेंट क्यों खर्च करें हम, हम कुछ और कम खर्च कर देंगे तो हमारा बचत और हो जाएगा, और बचत हो जाएगा तो और हम कमाई करेंगे। तो इन्होंने कहा कि नहीं, कम से कम पचास तो करो ही, इससे अधिक हो जाए ठीक है, लेकिन पचास से कम मत करो, क्योंकि आप फिर किस लिए बचाओगे। बचत का जो लक्ष्य होता है वो क्या होता है कि हम अपने बच्चों के लिए छोड़ के जाएंगे। और हमारे यहाँ एक कहावत है कि पूत कपूत तो क्यों धन संचय, पूत सपूत तो क्यों धन संचय। यहाँ पूत का मतलब पूत मतलब बेटा, बेटी को भी ले लीजिए, बेटी है वो भी तो एक संतान है। यानी अगर बेटा या बेटी अच्छे हैं, संस्कारी हैं, उनके अंदर टैलेंट है, काबिलियत है, तो हम उनके लिए कुछ भी नहीं छोड़ के जाएंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, वो बना लेंगे। और अगर बेकार हैं वो, है ना, कपूत हैं, मतलब बेकार हैं अगर वो, तो उनके लिए हम बहुत कुछ छोड़ के भी जाएंगे तो वह किसी काम का नहीं, वो सब बेच खा लेंगे। और नहीं बेच बेच खाएंगे तो जो भी है उसका महत्व नहीं रखेंगे, क्योंकि वो मूर्ख हैं, बेकार हैं। इसलिए हमें अगर अच्छा संतान है तब भी, अच्छा संतान नहीं है तब भी हमें बहुत ज़्यादा ये सोच कर के नहीं रहना है कि उस उनके लिए बहुत छोड़ के जाना है। हाँ, उन पर खर्च करना है, उनको पढ़ा लिखा कर इतना टैलेंटेड कर देना है कि वो अपने जीवन को अच्छे से जी सके और अपने लिए वो बना सके। इसलिए हम जितना भी कमाते हैं उसमें कंजूसी ना करें और उसका पचास परसेंट यानी आधा हिस्सा अपनी ज़रूरतों के लिए, घर के खर्च के लिए उसको रखें, उसमें कमी ना करें। जैसे जैसे हमारा वेतन बढ़ता जाएगा वैसे वैसे हमारा खर्च भी बढ़ता जाएगा, शौक भी बढ़ती जाएगी और बचत भी बढ़ती जाएगी। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा, शौक तीस परसेंट ही रखना, तीस के ना ऊपर जाना ना कम करना। कम कर दोगे तब भी ज़िंदगी नीरस हो जाएगी, ज़्यादा कर देंगे तो भी दिक्कत है। अब यहाँ पे जो बचत है इसको थोड़ा सा संक्षेप में समझ लीजिए। मान लीजिए अगर एक व्यक्ति एक लाख रुपए महीने कमाता है, इन्होंने एक किताब में इसका जिक्र किया, अगर एक व्यक्ति एक लाख रुपए महीने कमाता है तो उसके हिसाब से बीस परसेंट की जो बचत है वो होती है बीस हज़ार रुपये। ठीक, बीस हज़ार रुपये महीने की वो बचत कर रहा है। अगर वो बारह वर्ष तक बचत करे तो हो जाएगा, कितना हो जाएगा, बारह दूना चौबीस, दो लाख चालीस हज़ार, यानी कि दो सौ चालीस हज़ार है ना, दो लाख चालीस हज़ार हो जाएगा एक साल में। मान लीजिए ऐसे ही ये दो साल हो गया, मतलब दो बार कर दीजिए तो चार लाख अस्सी हज़ार हो गया, चार लाख अस्सी हज़ार, मान लीजिए पाँच लाख हो गया दो साल में, बचत उसकी पाँच लाख हो गई। अब ये पाँच लाख सिर्फ बैंक में ही अगर पड़ा है तो बहुत कम है, ब्याज मिल रहा है, तो इस पाँच लाख को वो क्या करे, कहीं ऐसी जगह लगाए जहां उसको लाभ मिले, ज़्यादा लाभ मिले, जैसे कि वो ज़मीन खरीद ले या म्यूचुअल फंड में जमा कर दे या एफडी करा दे उसकी, या किसी ऐसी जगह, अ, निवेश करे जहां से उसको ज़्यादा लाभ हो। तो अब पाँच लाख में भी जो उसको आय होगा, मान लीजिए पाँच लाख कहीं निवेश कर दिया और उसको जो, अ, लाभ हो रहा है वो हो रहा है पचास हज़ार महीना। अब पचास हज़ार महीना अगर ज़्यादा ज़्यादा बता दिए, मान लीजिए दस हज़ार महीना होने लगा, ठीक, दस हज़ार महीना भी होने लगा, तो ये एक आय है, यानी यह एक वेतन है। अब इसमें भी बीस परसेंट, इसमें भी तीस परसेंट और इसमें भी पचास परसेंट, यानी इसका पचास परसेंट आधा पाँच हज़ार रुपये वो इसमें खर्च होना चाहिए, इसका तीस परसेंट यानी कि तीन हज़ार रुपये इसमें खर्च होना चाहिए और दो हज़ार रुपये इसमें खर्च होना चाहिए फिर से, यानी कि बचत होनी चाहिए। तो जैसे जैसे उसकी आय बढ़ती रहेगी वो फार्मूला हर जगह काम करेगा, और अगर इस फार्मूले पर कोई रहा तो उसकी ज़िंदगी बेहतर रहेगी, मैनेजमेंट अच्छा रहेगा, टेंशन नहीं रहेगी। इस, अ, समीकरण में बदलाव नहीं करना है, पचास तीस बीस के फार्मूले पर, यही एलिजाबेथ वारेन ने बताया। तो एलिजाबेथ वारेन ने अपनी किताब जिसका नाम है the ultimate life time money plan में इन्होंने ये सारी बातें बताई जो हमने आपको बताई। कैसी लगी आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। एक बार फिर से वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को अपने मित्रों में शेयर करिएगा।